परदान मंतरी आवासी योजना के अंदर कितनी हमें परेशानियां हो रही है उसके निवारन या उसके समधान के लिए हम क्या करें दोस्तों ये एक ऐसी योजना है जिसमें हम अपने जरूरतों को साकार कर सकते हैं हर किसी का सपना होता है कि उसका एक घर हो तो प्रदान मंत्री आवासी योजना के लिए हमने आप, जितनी हमसे हो सकता था हम आपके मदद करने की पूरी-पूरी कोशिश कर रहे हैं लेकिन कई हमारे जो वीवर हैं जो दर्शक हैं वो हमसे सवाल पूसते हैं क्योंकि कई परेशानिया हो रही है इस योजना के अंदर और समय समय पर उन्हें कुछ न कुछ सवालों के जवाब उनको चाहिए होते हैं जो हमारे पास भी कई बार नहीं हो पाते हैं तो दोस्तो ऐसी कंडिशन में वो क्या करें कहां जाएं किस से मिलें तो कई तरह की दुविदा हैं उनके सामने तो हमने बद इसी टॉपिक पर ये हमने वीडियो बनाई है कि देखे बहुत सारी तरह की परेशानी है आवसी योजना में जिसमें हम इस टॉपिक पर बात करेंगे और उनके समाधान के लिए आप कहां पर कस्टमर से किस तरह से संबग कर सकते हैं वो इस वीडियो में आपको बताएंगे कई लोग हम से पूर्णे कि हमें लोन सबसेड़ी कैसे मिलेगी क्योंकि जो प्रधन्वात्रिय ओफ्र ह Aurora lewn में सका है कोई पूस्ता है कि हमें लोन मिलेगा या नहीं मिलेगा और मिलेगा तो कैसे मिलेगा लोन के बारे में वो जानकारी हमसे चाहते हैं तो हम उन्हें जितना हमें पता होता है हम उनको मदद करने कोश्च करते हैं और अगर आपको किसी भी सुविधा अगर होती है अगर आपको क जानकाई नहीं दे रहा या कोई किसी बारे में आपको इसकी जानकाई नहीं दे रहा तो उसके बारे में कहां पर हम बात करें तो इस वीडियो में हम आपको यहीं बताएंगे कि प्रदानमित्र आवसी योजना के जो सहायता केंद्र है जो उनका एक हेल्प लाइन नंबर है जियां ये सरकारी इन्होंने अपना एक हल्पलाइन नंबर चालू किया हुआ इस योजना के साथ तो हम आपको वही नंबर बताएंगे जिस पर आप अपने जितनी भी समस्य उनका आप समाधान करा सकते हैं देखें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे चार नंबर हैं 1811-6446 ऐसी आप तीन चार नंबर आप लिख लीजे या इसको स्क्रीन शॉट खीच लेजिए यह सरकारी नंबर हैं इन्होंने गौवर्मेंट की तरफ से नंबर इशू किये गए हैं अगर आपको प्रधानमत्री आवासी योजना में किसी भी तरह की कोई परेशानी हो रही है तो आप इन नंबरों पर संपरक करके किसी भी तरह की जानकारी पा सकते हैं या अपनी शिकायते या सुझाव या कोई भी जरूरत मन्द जो भी जानकरी आपको चाहिए वो इन नमबरों पर आप पा सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक कीजिए ये शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिए ये लाल निशान के उपपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान के उपपर जरूर टच कीजिएगा दोस्तों ये बिलकुल फ्री होता है और आप इससे जहाँ से अधा फायदा उठा सकते हैं और आपको मैं नहीं ने वीडियो लगातार मिलती रहेगी तो अभी के लिए इतना ही धन्यवाद